नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GK by sunil sir में। दोस्तों आज आपके लिए एक नई शुरुआत, और वो है इंडिया जीके में गंगा नदी तंत्र, ganga river. गंगा नदी से संबंधित दोस्तों प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन सौ प्रतिशत पूछे जाते हैं, इसलिए आप सभी के लिए मैं यहाँ पर गंगा नदी से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और गंगा नदी को पूरा मानचित्र सहित आपको मैं समझाने वाला हूँ कि गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, इसकी कौन-कौन सी सहायक नदियाँ हैं और इन पर बने बांध और भारत के महत्वपूर्ण बसे हुए शहर, जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसे टॉपिक, ऐसे पॉइंट मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को नमस्ते, आप सभी को राम राम। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और देखते हैं आज के महत्वपूर्ण नदी के बारे में, और वह कौन सी है, गंगा नदी। जैसा कि यहाँ पर दिया गया है कि क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो दोस्तों आपको आंसर देना है कि भारत की सबसे लंबी नदी के रूप में कौन है, गंगा। भारत की सबसे पवित्र नदी है गंगा है। गंगा नदी की लंबाई कितनी है, तो गंगा नदी की लंबाई है 2525 किलोमीटर, अथवा दोस्तों इसकी लंबाई है 2525 किलोमीटर। ऐसे भी आप इसको याद कर सकते हैं 2525, बहुत इजी सा आंकड़ा है, इसको आप आसान से याद कर सकते हैं कि 2525 किलोमीटर। स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी, मतलब दोस्तों यह नदी स्वतः स्वच्छ होने वाली है और हमने इसे देखा है, आपने भी देखा होगा कि गंगा नदी के पानी को जब बोतल या किसी बर्तन में भरकर लंबे समय तक रखा जाता है तो उसके पानी में कीड़े नहीं पड़ते हैं। उसकी वजह क्या होती है, तो दोस्तों, दोस्तों उसमें एक पाया जाता है बैक्टीरिया, और उसका नाम है बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज नाम का एक विषाणु होता है, उसकी वजह से वह ग-, पानी जो है वो विषैला नहीं होता है, मतलब हमेशा स्वच्छ रहता है। इसी वजह से ये नदी स्वतः स्वच्छ होती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अगर हम बात करें यहाँ पर, तो दिए गए ऑप्शन के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी गंगा ही क्यों है और कोई नदी जो है वो स्व-, स्वतः स्वच्छ क्यों नहीं होती? तो दोस्तों सबसे पहला कारण यहाँ पर दिया है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया कौन सा है? बैक्टीरियोफेज। ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, एक बार एसएससी की एग्जाम में आ चुका है कि गंगा नदी में किस बैक्टीरिया की वजह से वह नदी प्रदूषित नहीं हो रही है, तो वह बैक्टीरियोफेज नाम का विषाणु है। और इसमें डिसोल्व ऑक्सीजन पाई जाती है, डीओ की मात्रा ज्यादा पाई जाती है। इसका जो जल होता है गंगा नदी का, उसके जल में डिसोल्व ऑक्सीजन पाई जाती है, जिसकी वजह से वह नदी ऑटोमेटिक उसका जल शुद्ध होता रहता है। चलिए अब हम बात करेंगे गंगा नदी के उद्गम स्थान के बारे में। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो गंगोत्री ग्लेशियर, गंगोत्री हिमनद, जो उत्तराखंड के उत्तरकाशी नामक जिला है, उस उत्तरकाशी जिले में एक स्थान है जिसका नाम है गोमुख नामक स्थान। कौन सा स्थान है? गोमुख नामक स्थान उत्तरकाशी उत्तराखंड में गंगोत्री ग्लेशियर से एक नदी का उद्गम होता है और वह भारत की सबसे पवित्र महत्वपूर्ण नदी, भारत की सबसे लंबी नदी, और हम दोस्तों कह सकते हैं कि यह भारत की सांस्कृतिक महत्व वाली नदी के रूप में इसको जाना जाता है। वैसे तो दोस्तों यह नदी जो है ये दो धाराओं के रूप में निकलती हैं, उनका भी हम विस्तार से यहाँ पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन और बताने वाला हूँ, और वह क्वेश्चन पूछा जाता है कि गंगा नदी भारत के कितने राज्यों से होकर प्रवाहित होती है। तो गंगा नदी भारत के पांच राज्यों से प्रवाहित होती है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और कहाँ, पश्चिम बंगाल। इन राज्यों से होकर बहती है और उसके बाद ये कहाँ जाती है, बांग्लादेश से चली जाती है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि गंगा नदी की सर्वाधिक लंबाई कौन से राज्य में है, गंगा नदी सर्वाधिक कौन से राज्य में बहती है, तो वह कौन सा है, उत्तर प्रदेश राज्य है, जिसमें लगभग ये 1400 किलोमीटर के आसपास बहती है, सबसे ज्यादा लंबाई में बहती है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप दोस्तों याद जरूर कर लें। देखते हैं अगला क्वेश्चन, अगली बातें करते हैं इसके बारे में। अब देखो इधर और कुछ महत्वपूर्ण बात एक और भी है कि गंगा नदी का जो अपवाह तंत्र है वो बहुत बड़ा अपवाह तंत्र है। ये भारत के लगभग कितने राज्यों में फैला हुआ है, पंद्रह राज्यों में। अब देखो अपवाह तंत्र, एक तो नदी होती है जो उत्तराखंड से निकली, उत्तर प्रदेश, बिहार चली गई, झारखंड चली गई और पश्चिम बंगाल चली गई। लेकिन इस नदी की बहुत सी नदियां सहायक नदियां भी हैं जो अलग-अलग राज्यों से होकर बहती हैं। उसके हिसाब से वह इस नदी का अपवाह तंत्र बन गया। ये इतना बड़ा एरिया क्या बन गया है, नदी का अपवाह तंत्र। ये बड़ा पूरा का पूरा ये एरिया जो है वो क्या बन गया है, अपवाह तंत्र बन गया है। इस अपवाह तंत्र के आधार पर दोस्तों अगर हम बात करें तो भारत के कितने राज्यों में है इसका अपवाह तंत्र, पंद्रह राज्यों में है। लगभग ये 26% के आसपास के एरिया को कवर करती है। अगली बात करते हैं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण शानदार बात है कि गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया। देश की जैसे आप हमें पढ़ने को मिलता है कि ये राष्ट्रीय पक्षी है, वो राष्ट्रीय गीत है, वो राष्ट्रीय पशु है, वो राष्ट्रीय फल है, राष्ट्रीय पेड़, राष्ट्रीय चिन्ह, राष्ट्रीय फल, राष्ट्रीय मिठाई, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि देश की राष्ट्रीय नदी कौन सी है, तो देश की राष्ट्रीय नदी का नाम क्या है, गंगा। इसे कब घोषित किया गया था, तो ये क्वेश्चन आप जरूर याद रख लेना। ये Dehli police के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि कब घोषित किया गया, तो 4 नवंबर 2008 को भारत की सबसे लंबी नदी, पवित्र नदी गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित कर दिया गया। दोस्तों अगर आप हमारी क्लास को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और इसी प्रकार की मैं वीडियो प्रतिदिन डालता रहूंगा, आप हमसे जुड़ते रहें। चलिए देखते हैं आगे। गंगा डॉल्फिन, जिसको प्लाटानिस्टा गंगेटिक भी कहा जाता है, को राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया गया? देखिए गंगा नदी में पाए जाने में एक डॉल्फिन है जिसको गंगा डॉल्फिन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब ये गंगा डॉल्फिन जो है वो है राष्ट्रीय जलीय जीव। ये क्वेश्चन भी याद रख लेना, राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है भारत का, तो राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है, गंगा डॉल्फिन है। इसका वैज्ञानिक नाम है प्लाटानिस्टा गंगेटिक। राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया, तो 5 अक्टूबर 2009 को इसे राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया गया और वह कौन है, गंगा डॉल्फिन है। अब देखो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत शानदार है, जहां से प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले दोस्तों गंगा नदी जो है इसका उद्गम दो धाराओं के रूप में होता है। एक धारा ये आ रही है और एक धारा इधर से आ रही है। ये जो बाईं साइड की धारा है जिसको भागीरथी नाम है, इसका उद्गम होता है गंगोत्री ग्लेशियर से, उत्तराखंड राज्य की उत्तरकाशी जिले के गौमुख नामक स्थान से इस भागीरथी नदी का उद्गम होता है। एक दूसरी नदी है, उस नदी का नाम है अलकनंदा नदी। अलकनंदा नदी का उद्गम भी उत्तराखंड राज्य से ही होता है। हिमनद का नाम है सतोपथ हिमनद। कौन सा हिमनद है? सतोपथ नामक हिम, हिमनद से यह नदी निकलती है। दोनों नदियां अपने उद्गम से निकलने के बाद दक्षिण की ओर बहती हैं और एक स्थान यहां पर आता है उत्तराखंड में। यहां जब ये दोनों नदियां आकर मिलती हैं तो उसके बाद इस नदी का नाम क्या पड़ जाता है? गंगा नदी नाम पड़ जाता है। ये दोनों, एक कौन भागीरथी, दूसरी कौन है अलकनंदा, ये दोनों कहाँ मिलती हैं? तो ये देवप्रयाग नामक स्थान पर मिलती हैं। एग्जाम में ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार पूछा जा चुका है कि अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम कहाँ होता है, तो अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम देवप्रयाग नामक स्थान पर होता है। और किस स्थान के बाद इस नदी का नाम गंगा होता है? तो देवप्रयाग के बाद इस नदी का नाम क्या होता है? गंगा होता है। दोस्तों कुछ प्रयाग भी यहाँ पर मैंने दिए हैं, साइड में लिखे भी हैं और यहाँ पर मैंने एक डायग्राम भी आपके सामने बनाया है। प्रयाग और गंगा नदी के प्रयाग बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, यही तो है जो एग्जाम में हर बार पूछी जाती है। इससे आगे की जो सहायक नदियां उनके नाम पूछ सकते हैं, आगे के क्वेश्चन कम है लेकिन यहां से क्वेश्चन पूछ जाता है तो वो सौ प्रतिशत पूछा जाता है। देखिए एक प्रयाग आता है देवप्रयाग, जिसकी हमने बात कर ली, भागीरथी और अलकनंदा। दूसरा आता है विष्णु प्रयाग, जिसमें कौन कौन सी नदियां, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि विष्णु प्रयाग में कौन सी दो नदियां मिलती हैं, तो धौली गंगा और अलकनंदा। ये आप देख रहे हैं धौली गंगा है जो इस तरह से चल के आती है और किस नदी में मिल जाती है? अलकनंदा नदी में यहां आकर मिल जाती है। कौन से स्थान पर मिलती है? यह विष्णु प्रयाग में आने के बाद मिलती है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रयाग। दूसरे प्रयाग का नाम है नंद प्रयाग। नंद प्रयाग में आती है नंदाकिनी। देखो नंद और नंदाकिनी, ऐसे करके आप इसको याद कर लेना, ये ट्रिक है, याद हो जाएगा। नंदाकिनी और अलकनंदा नदी मिलती है नंद प्रयाग में, ये आप यहां पर देख सकते हैं। इधर से आ रही है अलकनंदा और इसके राइट साइड से, इसके बाईं साइड से जो आ रही है वह कौन आ रही है? नंदाकिनी आ रही है, ठीक है, वो नंद प्रयाग है। उससे आगे है कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग में आती है कौन? पिंडारी नदी। कर्णप्रयाग में इधर से कौन आती है? अलकनंदा आती है, दोनों यहां पर मिलती है। उसके बाद जो प्रयाग आता है उसका नाम क्या है? रुद्रप्रयाग है। और रुद्रप्रयाग में आने के बाद मिलती है मंदाकिनी नदी, जो कहां से आती है? जो उत्तराखंड के भागीरथी के नजदीक से ही निकलती है और ये अलकनंदा में मिलने के बाद एक नया प्रयाग बनाती है जिसका नाम क्या है? रुद्रप्रयाग। तो दोस्तों ये एक, दो, तीन, चार और पांच प्रयाग हैं। इन पांचों प्रयागों के बारे में याद कर लेना क्योंकि यहां से क्वेश्चन सौ प्रतिशत पूछा जाता है। चलिए अब देखते हैं आगे। अब पूरा है गंगा नदी अपवाह तंत्र, गंगा नदी का पूरा ड्रेनेज सिस्टम। देखिए इधर देखिए, सबसे पहले दिया है एक अलकनंदा, दूसरी कौन है भागीरथी, दोनों का उद्गम मैं आपको बता चुका हूं। देवप्रयाग यहां पर स्थित है, दोनों मिलती हैं, उसका नाम क्या हो जाता है? गंगा। उसके बाद गंगा नदी पहुंचती है हरिद्वार में। इसका मतलब यहां से क्वेश्चन बनता है कि गंगा नदी कहां पर आने के बाद मैदानों में उतरती है, तो हरिद्वार के बाद नदी मैदानों में आती है, उससे पहले यह नदी पहाड़ों में ही होती है। अगला, उसके बाद जाते हैं तो आता है यूपी का गढ़ मुक्तेश्वर, जहां ये उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है। और गढ़ मुक्तेश्वर के बाद आता है कन्नौज। कन्नौज यूपी में है और यहां आती है गंगा नदी की पहली सहायक नदी जिसका नाम है रामगंगा नदी, जो उत्तराखंड से निकलती है और कन्नौज उत्तर प्रदेश में आने के बाद गंगा से मिल जाती है। एक क्वेश्चन यहां पर बन रहा है कि गंगा नदी में मिलने वाली उसकी पहली सहायक नदी कौन सी है, तो वह कौन सी है? रामगंगा नदी ही है। आगे वहां से चलते हैं तो आता है प्रयागराज। प्रयागराज के बारे में आप देख रहे हैं, प्रयागराज जिसका नाम इलाहाबाद था कभी, वहां पर गंगा नदी की सबसे लंबी सहायक नदी जिसका नाम क्या है? Yamuna nadi. ये नदी कौन सी है? यमुना। यमुना जो नदी है इसका उद्गम होता है उत्तराखंड के यमुनोत्री हिमनद बंदरपुंछ श्रेणी के पश्चिमी भाग से ये निकलती है। वहां से निकलने के बाद ये हरियाणा, हरियाणा से दिल्ली और दिल्ली से उत्तर प्रदेश होते हुए प्रयागराज नामक इलाहाबाद नामक स्थान पर किसमें मिल जाती है? गंगा में। तो दोस्तों एक क्वेश्चन यहां पर याद रखना कि गंगा की सबसे बड़ी सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है, तो यमुना जो नदी है वो गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी है। इसी प्रकार से यमुना की सबसे लंबी सहायक नदी है चंबल, जो मध्य प्रदेश की जनापाव पहाड़ियों से निकलती है। इटावा के मुरादगंज में आने के बाद किससे मिल जाती है? वह यहां आने के बाद किससे? यमुना से मिल जाती है। इसी तरह से इधर देखें तो क्षिप्रा है, बेतवा है, केन है, ये सभी नदी यमुना की सहायक नदियां हैं। और उसके बाद यमुना कहाँ चली जाती है? गंगा में। नेक्स्ट बात करते हैं, वहां प्रयागराज से आगे चलते हैं तो आता है गाजीपुर यूपी में। गाजीपुर में जब आते हैं तो गोमती नदी आती है, जो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत नामक स्थान से यह निकलती है। गोमती नदी, गाजीपुर, गै से गाजीपुर और गै से गोमती, ऐसे आप इसे मिला लेना कि यहां आकर आती है। उसके बाद ये बिहार में प्रवेश करती है और बिहार का सबसे पहला स्थान जो मिलता है वह कौन सा मिलता है? छपरा नामक स्थान पर। बिहार के छपरा में जब ये आती है तो इधर से एक नदी आती है जिस नदी का नाम है घाघरा नदी। कौन सी नदी है? घाघरा नदी। घाघरा नदी छपरा बिहार में हमारी सबसे लंबी नदी गंगा से आकर मिल जाती है, ठीक है, जिसको हम शारदा नदी भी कहते हैं, जिसको हम काली नदी के नाम से भी जाना जाता है। बाराबंकी में आकर मिल जाती है, मापचुका हिमनद से निकलती है और उसके बाद उसका नाम क्या पड़ जाता है? घाघरा।
वहां से जब ये नदी आगे चलती है तो जाती है पटना। बिहार की राजधानी पटना किस नदी के किनारे स्थित है? तो पटना जो है वो गंगा के किनारे स्थित है। इधर दक्षिणी भाग से एक नदी आती है और उसका नाम है सोन नदी। देखो मैं थोड़ा सा इधर खिसका देता हूं इसको, आप ऐसे करके आप इसे देख सकते हैं। इधर देखिए, आप थोड़ा सा ध्यान दें कि यहां से एक नदी आती है जिसका नाम है सोन नदी। कौन सी नदी है? सोन नदी, जो अमरकंटक की पहाड़ियों से, मध्य प्रदेश की अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। फिर उसके बाद ये उत्तर की तरफ बहती है और पटना बिहार की राजधानी में जाने के बाद किससे मिल जाती है? गंगा से मिल जाती है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो एक बार एग्जाम में पूछा गया था, और वो क्वेश्चन ये है दोस्तों कि गंगा की वह सहायक नदी जो उसके दाएं किनारे पर आकर मिलती है लेकिन वह दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है, तो दक्षिण से उत्तर की ओर बहने वाली जो नदी है वो कौन सी है? सोन नदी है। बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत बार इसको क्वेश्चन में पूछा भी जा चुका है। उसके बाद जब ये नदी आगे चलती है तो सोनपुर आता है, सोनपुर बिहार आता है और यहाँ पर आता है एक नदी जिसका नाम है गंडक नदी। गंडक नदी सोनपुर बिहार में आने के बाद किससे मिल जाती है? यह गंगा से मिल जाती है। उसके बाद आगे चलते हैं तो आता है कुरुसेला। कुरुसेला नामक स्थान पर आती है एक नदी जिसका नाम है कोसी नदी। कोसी नदी का उद्गम होता है नेपाल से, वहां से ये सप्तकोसी के नाम से निकलती है, कई धाराओं के रूप में प्रवाहित होती है और ये भारत में प्रवेश करती है। भारत में ये बाढ़ लाती है, कहाँ पर लाती है? बिहार में। इसी वजह से दोस्तों कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि निम्न में से कौन सी नदी मार्ग परिवर्तन के लिए जानी जाती है, तो मार्ग परिवर्तन के लिए जानी जाने वाली नदी कौन सी है? कोसी है, और बिहार का शोक इसको कहा जाता है। उससे आगे दार्जिलिंग की पहाड़ियों से एक नदी निकलती है जिसका नाम है महा महानंदा, जो इस गंगा में गोदावरी घाट में मिल जाती है। गोदावरी घाट में आने के बाद मिल जाती है। अब आपको एक बहुत ही शानदार बात यहाँ पर देखनी है और वो ये देखनी है कि ये जो एक टिक आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये यहाँ पर एक बांध बना है जिसका नाम है फरक्का बांध। कौन सा बांध है? फरक्का बांध। फरक्का बांध बना है पश्चिम बंगाल में। किस नदी पर? गंगा नदी पर। फरक्का बांध पर आने के बाद यह नदी दो वितरिकाओं में बढ़ जाती है। एक वितरिका का नाम है हुगली नदी। हुगली नदी को विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद नदी चल जाती है बांग्लादेश में, जहां पर इसको पद्मा के नाम से जानते हैं। उसके बाद ये ब्रह्मपुत्र से मिलती है, मेघना नाम हो जाता है, और सागर में गिरने से पहले एक बड़ा डेल्टा बनाती है जिसका नाम है सुंदरबन का डेल्टा, जो दुनिया का सबसे बड़े डेल्टा के रूप में जाना जाता है। चलिए अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट, नदियों के किनारे बसे हुए शहर। तो दोस्तों बहुत से क्वेश्चन यहां पर आते हैं। चंबल किस नदी, चंबल के किनारे बसा शहर कौन सा है? कोटा। उज्जैन कौन सी नदी के किनारे है? क्षिप्रा नदी के किनारे। हरिद्वार, वाराणसी, कानपुर और पटना, ये सभी शहर कौन सी नदी के किनारे हैं? तो गंगा नदी के किनारे हैं।
हरिद्वार, वाराणसी, प्रयागराज, जिसका नाम इलाहाबाद था, कानपुर है, छपरा है, पटना है, गाजीपुर, कन्नौज, ये सभी किस नदी के किनारे बसे हैं? गंगा के किनारे बसे हैं। गंगा और यमुना दोनों के किनारे बसा हुआ है कौन? इलाहाबाद, क्योंकि दोनों यहां आने के बाद मिलती हैं। नया नाम इसका क्या है? प्रयागराज इसका नया नाम है। गोमती नदी के किनारे बसा है लखनऊ और कौन? जौनपुर। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ जो है वो गोमती नदी के किनारे है और हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है कौन? कोलकाता। दोस्तों विश्व की सबसे विश्वासघाती नदी के रूप में जानते हैं किसको? हुगली को। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके आप जरूर बताएं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। वैसे ही हमारी क्वेश्चन आंसर की क्लास शाम सवा नौ बजे लाइव आती है, आप उसमें भी जुड़ जाएं। आज के सिर्फ इतना ही, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।